ये देखें जी, ये शवारमे हमारे तैयार हो गए हैं और <laughs> जैसे मुझे आ रहे थे, मैंने बस वैसे जल्दी जल्दी में लपेट दिए, जिस तरह से मुझसे लपेटे गए हैं। अब मैं इसको उठा
बनाए हुए पीकॉक। ये देखिए, एक ये वाला बड़ा है, एक वो वाला बड़ा हुआ है।
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। जी तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं और सुबह सहरी का टाइम है और जैसा कि मैं आपको दिखाती हूँ कि टाइम जो है ना चार बज गए हैं। ये देखें, पूरे चार बजकर पाँच मिनट हो गए हैं और यहाँ पर जो है ना अब मैं सहरी तैयार करने लगी हूँ। चाय रखी हुई है, पेड़ी कर ली है मैंने आटे के और अब शुरू करते हैं पराठे बनाने। तो बस अब इसको फ़ोन को हम लगाते हैं और अपना साथ साथ वीडियो बनती है और साथ साथ हम अपनी सहरी तैयार करते हैं।
अच्छा सुबह सहरी का टाइम होता है ना, और सहरी के टाइम पे आपको पता है इतना बोला भी नहीं जाता, इंसान का इतना दिल भी नहीं करता है बातें करने को। तो जो है ना, ऊपर से मुझे इतनी जल्दी पड़ी हुई थी क्योंकि टाइम थोड़ा रह गया था और सहरी का जो है टाइम आपको पता है जब एक दफ़ा चार बज जाते हैं ना, फिर तो टाइम ऐसे भागता है जैसे पता नहीं कौन से घोड़े पर सवार होता है। तो यहाँ पे जो है ना जल्दी जल्दी से मैं नाश्ता बना रही थी और आज जो है ना बिलाल ने सहरी की हुई थी, उसने बाहर से कर ली थी। तो मैं सिर्फ़ अपने लिए और बेटी के लिए, उस्मान के लिए, बिलाल के लिए जो है हम मैं पराठे बना रही थी। बिलाल जो है ना आज अपने पापा के साथ बाहर से करके आया था, तो उसके इसलिए मैं नहीं बना रही थी।
जी सहरी हो गई है तैयार और बस अब मैं जो हूँ जल्दी जल्दी से बच्चों को उठाऊँ। उस्मान उठ जाओ जल्दी से, देर हो रही है, उठो उठो शाबाश। जैसा कि साढ़े चार हो। उस्मान जल्दी उठो, चले हम सहरी करते हैं और फिर
जी तो हम लोगों ने सहरी कर ली थी और उसके बाद जी नमाज़ का आपको जैसे कि पता है टाइम होता है तो फिर नमाज़ पढ़ना भी ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे नमाज़ भी मैंने पढ़ ली थी। उसके बाद जी मैं अपना सबक लेके बैठ गई थी। अच्छा
और आज जो है ना सुबह का टाइम है और अभी तो मैं रोज़ा रख के सोई नहीं थी, अपना सबक वगैरह पढ़ रही थी क्योंकि मुझे पता है शाम को मैंने स्कूल में भेजना होता है और अब सात बज चुके हैं और शाम को उठाते हैं, शाम को तैयार करते हैं और इसको स्कूल भेजते हैं। तो यहाँ पे शाम उठो बेटा, जल्दी से उठ तैयार होना है और स्कूल जाना है। मैं इसको तैयार करती हूँ और स्कूल के लिए तो जो है ना, ये देखे हमारे घर आए हुए पीकॉक, ये देखिए एक ये वाला बड़ा है, एक वो वाला बड़ा हुआ है और ये इसकी पूरी टेल है। जगह जगह जो है। अच्छा यहाँ पे जो है ना आज मैं बनाने वाली हूँ कोफ्ते और अंडे, तो ये बना रही हूँ। तो ये बस इसकी तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने चिप्स काट के रखी हुई है, ये चिप्स फ्राई होंगे। यहाँ पे मैं shawarma की तैयारी कर रही हूँ और ये सब्ज़ी वगैरह भी मैंने बना के रखी हुई है। ये सारी अभी चीज़ें वीज़ें बिखरी हुई हैं और दही भल्ले भी मैं बना चुकी हूँ। तो बस अब शुरू करते हैं कोफ्ते बनाने।
ये कोफ्ते जो थे ना, ये मैं के एंड के के लेकर आई थी। तो मैंने कहा अभी आजकल आपको जैसे पता है ना रोज़े हैं, तो रोज़ों में जो है टाइम भी कम होता है और फिर समझ भी नहीं आती इंसान को, तो जो है ना इसलिए मैं ये ले आई थी एक पैकेट छोटा वाला। मैंने कहा चलो एकदम से जब बंदे को समझ नहीं आती या कोई ज़रूरत होती है तो एक निकालते हैं इंसान, जल्दी बन जाते हैं ये। तो ये जो है इनको मैं हल्का सा फ्राई कर लूँगी यहाँ पर। और आप कहेंगे कि पीकॉक जो है आप भी हमें दिखा रही थी, तो वो दरअसल मेरे हस्बैंड ने स्टफ़ किए हुए थे, तो वो उनके कस्टमर ने आना था लेने के लिए, तो वो आए नहीं, तो उन्होंने उठा कर उतनी देर अंदर रख दिए कि ये रख देते हैं, उसके बाद जब वो आएंगे तो फिर आप उनको, बेटे को कह रहे थे उस्मान को कि आप अगर वो आएँ तो अंकल तो आप उनको दे देना। तो वो तो फ़िलहाल आए नहीं थे, तो वो फिर पड़े ही रह गए। तो फिर मैं कहा चले मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। अच्छा, सुबह जब मैंने उस्मान को स्कूल भेजा था तो उसके बाद जी मैं उस स्कूल छोड़ के आने के बाद फिर मैं सो गई थी थोड़ी देर के लिए, क्योंकि मुझे भी आराम की ज़रूरत थी थोड़ी सी, क्योंकि नींद इतनी ज़्यादा आ रही थी। मैं रात तीन बजे उठ जाती हूँ ना, तो तीन बजे फिर उसके बाद फिर मैं सोती नहीं हूँ। तो फिर मैं अपना वज़ू वगैरह करके तहज्जुद पढ़ती हूँ, नफ़ल वगैरह अदा करती हूँ, उसके बाद जो है दुआ वगैरह करती हूँ और उसके बाद फिर सहरी तैयार करती हूँ। सहरी के बाद फिर अपना नमाज़ वगैरह पढ़ के तो फिर भी मैं अपना उसके बाद कुरान पाक लेके बैठ जाती हूँ, वो पढ़ती हूँ। तो क्योंकि शाम को स्कूल भेजना होता है तो फिर मैं सोती नहीं हूँ, क्योंकि फिर मैं कहती हूँ कि ऐसी फिर बार बार उठना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं शाम को स्कूल छोड़ कर आकर तो फिर थोड़ी देर के लिए सोती हूँ। तो यहाँ पर फिर जब मैं उठी हूँ तो उसके बाद तो फिर मैंने कोई वीडियो बनाई नहीं थी। तो शाम का टाइम हो रहा था, जैसा कि अफ्तारी की तैयारी करनी थी, तो फिर मैंने आप अपनी वीडियो बनानी शुरू की। तो यहाँ पर जो है कोफ्ते जिस ऑयल में मैंने फ़्राई की तो उसी में मैंने चिप्स को भी फ्राई कर लिया, क्योंकि ये ऑयल जो है आपको पता है दो से तीन बार जो है कहते हैं आप इसे गर्म करके यूज़ कर सकते हैं, वैसे आप इसे ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते, तो ये उल्टा जो है फिर आपके लिए नुकसान होता है। तो इसलिए मेरी कोशिश होती है कि मैं कोई चीज़ें वगैरह फ्राई करती हूँ तो वो दो से तीन, दो से तीन दफ़ा में मैं ऑयल जो है वो ख़त्म कर दूँ।
और दोबारा फिर मैं ताज़ा ऑयल लेके दूसरा साफ़ ऑयल लेके उसमें चीज़ फ्राई करूँ। तो यहाँ मैंने कोफ्ते फ्राई किए तो उसके बाद जी मैंने उसके अंदर ही मैंने चिप्स को फ्राई कर लिया। मैं कब ऑयल गर्म है तो फिर बार बार इसको क्या गर्म करना है तो अभी ऑयल फ्राई करके रख देती हूँ। तो यहाँ पर जो है मैंने ये ब्लेंडेड में लहसुन, अदरक और प्याज को डालकर उसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया था। कोफ्तों में जैसा कि आपको पता है कि वैसे कटिंग करके नहीं डालते प्याज वगैरह क्योंकि वो अच्छा नहीं लगता। तो आप इस तरह ब्लेंड करके तो वो डाल लें, टमाटर भी ब्लेंड करके ही डालते हैं इसमें क्योंकि कोफ्तों में फिर वो जो है मज़ा नहीं आता इस तरह से। तो यहाँ पे बस में मुझे जल्दी पड़ी हुई थी क्योंकि मैंने अभी शवारमे भी बनाने थे और शवारमे जो है वो मैं आज आप लोगों को अपने तरीके से बनाने दिखाऊँगी। मैंने बच्चों को भेजा था टिक्का मसाला लेने के लिए, लेकिन टिक्का मसाला जो है वो कहते शॉर्ट हुआ हुआ है और वो मिला नहीं यहाँ से। तो मैंने कहा चले मेरे फिर नई तरकीब जो है वो मेरे जहन में आई। वैसे तो मैंने चिकन को टिक्का मसाला लगाना था और उसे थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करना था, लेकिन वो मिला नहीं तो मैंने चिकन को उबाल लिया और उबाल कर मैंने उसे रख लिया। यहाँ पर जो है मैंने मसाला कोफ्तों का तैयार कर लिया। बस अब इसे थोड़ा सा मसाला भूना जाएगा तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर उसको उबाल दे देंगे। अंडे उबाल लिए मैंने, अंडे उबाल कर मैंने छील रही हूँ, इनको एक साइड पर रख देंगे। और यहाँ मसाला जो है भुना गया, मैंने एक छोटा डोंगा जो लेकर मैंने उसे पानी का वो इसके अंदर डाल दिया क्योंकि मुझे जितना इसका ग्रेवी चाहिए थी उतने हिसाब से मैंने इसके अंदर पानी डाला है। अगर आप लोग ज़्यादा ग्रेवी चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी पानी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है इसको एक उबाल आ जाएगा तो यहाँ उबाल आने के बाद जो है मैंने इसके अंदर अभी ये कोफ्ते जो फ्राई करके रखे बस ये ऐड कर दूँगी। अच्छा, इन कोफ्तों को फिर मैं आप लोगों के साथ दोबारा से शेयर कर रही हूँ कि अगर आप लोग ज़्यादा ओवर कुक करेंगे तो ये सख्त हो जाते हैं, तो इनको आपने ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना क्योंकि ये सख्त हो जाते हैं और फिर खान वो मज़ा नहीं रहता। ये जो बाज़ार के बने होते हैं, जो घर में आप बनाते हैं वो तो आप इजीली वो हो जाते हैं, वो इतने सख्त नहीं होते। लेकिन इनमें मैंने एक चीज़ देखी है, एक दफ़ा मेरे से ज़्यादा ओवर कुक हो गए थे तो वो बहुत सख्त हो गए थे। तो यहाँ पे पक गए हैं कोफ्ते मेरे, तैयार हो गए हैं मेरे नहीं सॉरी चिकन के कीमे के। और यहाँ पे अंडे जो मैंने उबाल कर रखे थे वो मैंने ऐड कर दिए। बस इसके अंदर मैं डालूँगी सब्ज़ मिर्चें, सब्ज़ धनिया और गरम मसाला, जैसा कि मैं हमेशा पिसा हुआ जो है ऊपर से छिड़कती हूँ क्योंकि उसकी खुशबू जो है वो बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे ये डालने के बाद जी इसको मैं हल्की आंच पर रख दूँगी ताकि ये थोड़ा सा सही हो जाए मसाला वसा। और उधर हम जो हैं उसकी तैयारी करेंगे। तो चिकन को मैंने रेशा रेशा करके रख लिया है। हाफ़ के जी चिकन था मेरे पास, उसको मैंने उबाल लिया था शवारमों के लिए और उबालने के बाद जी उसको मैंने रेशा रेशा करके एक साइड पर रख लिया है। अब जी सब्ज़ियाँ जो हैं वो मैंने काट कर रखी हुई हैं, तो वो सब्ज़ियाँ उसके अंदर मैंने खीरा और ये वो जो है सॉरी गाजर और बंद गोभी और ये चीज़ें लेकर मैंने थोड़ा सा प्याज लेकर मैंने उसको बारीक बारीक कट करके तो मैंने उसके अंदर सिरका डाल कर रख दिया, ठीक है। और सिरका डालने से ना जो सब्जियों का टेस्ट होता है ना वो बिल्कुल बाहर की तरह आता है। जैसे आप बाहर से shawarma लेकर खाते हैं ना तो आपने देखा होगा उनकी सब्जियां जो हैं एक तो बड़ी ताज़ी सी लगती हैं और खट्टी खट्टी सी जायका आता है, तो उन्होंने सिरका उसमें जो है वो डाला होता है। तो मैंने सिरके में भिगो दिया था, यानी कि थोड़ा सा सिरका लेकर उसको लगा कर रख दिया था, ठीक है। यहाँ पर मैं कर लूँगी लहसुन को मैंने चॉप किया, पीस पीसा ही हुआ था वही मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया। उसको फ्राई करने के बाद लहसुन को थोड़ा सा लाइट ब्राउन सा हो गया तो उसके अंदर मैंने उबला हुआ जो चिकन था इसको मैंने डाल दिया। इसके बाद जी इसके अंदर चली जाएंगी काली मिर्चें, नमक, थोड़ा सा चाट मसाला मैंने डाल दिया है और इसके अंदर बस और कुछ भी नहीं डालूंगी, बस इसको हल्का सा मैंने फ्राई किया। थोड़ी सी सुरख मिर्चें, थोड़ी सी कुटी हुई सुरख मिर्चें डाल दिए मैंने यहाँ पे और थोड़ा सा पीसा हुआ मैंने इसके अंदर गरम मसाला डाल दिया। वो आप अपनी चॉइस के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आपको टेस्ट अच्छा लगता है। यानी कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा मिर्चें खाते हैं, कुछ लोग कम खाते हैं, तो अपने आप जो है टेस्ट के मुताबिक हर चीज़ डाल सकते हैं यहाँ पर। तो ये डाल दिया इसके अंदर जी मैं अभी थोड़ी सी सोया सॉस, दो एक से डेढ़ चम्मच थोड़ा सा सिरका, एक चम्मच और थोड़ी सी सोया ये चिल्ली सॉस, ये डालने के बाद एक चम्मच, तो इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। एक मिनट के लिए मैं इसे पका लूँगी बस, और उसके बाद जी मैं इसे उतार कर ठंडा होने के लिए रख दूँगी। और वहाँ पर जो है उतनी देर मैं ब्रेड जो है shawarma की उसको मैं सेक लूँगी। और उसके बाद जी अच्छा ये शवारमे जो बनाए हैं और ये तो फ़िलहाल अब हम लोग बना के खा चुके हैं और डबिंग जो है वो मैं अब कर रही हूँ बैठकर और वॉइस वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो ये जो है काफ़ी मज़े के बने थे, आप लोग भी इस तरह ट्राई कीजिएगा तो बहुत अच्छे बने थे। बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे बाज़ार के बने हुए हैं, बल्कि बाज़ार वालों से ज़्यादा ही मज़े के थे। और यहाँ पर जो है मैंने इस पैन में जो है इनको हल्का हल्का सेक लिया और सारा सेक के, क्योंकि मैंने दो पैकेट मंगवाए हुए थे तो उस हिसाब से जो है मैंने कहा पहले मैं जल्दी से ब्रेड को सेक लेती हूँ। तो एक पैकेट में चार पीस होते हैं इसके ब्रेड के, तो ये मैंने सेक लिया। अब इसके अंदर जी मैं इसके मायोनीज़ ऐड करूँगी, उसको लगाऊंगी, उसके बाद चिकन रखूँगी। चिकन के बाद जी मैंने ये जो सब्जियाँ रखी हुई है सिरके में भिगो कर, यानी कि ज़्यादा सिरका नहीं, मैंने बिल्कुल डिप नहीं की थी उसमें सब्जियाँ, थोड़ा सा जैसे मैंने सिरका तीन से चार चम्मच लेके वो मैंने उनके ऊपर छिड़क कर उसको रख दिया था।
तो यहाँ पे ये सब्ज़ियाँ मैं इसके अंदर टमाटर था, गाजर थी, खीरा था, बंद गोभी थी और शिमला मिर्ची। तो ये जो है काट कर इसके अंदर जी मैं इसको बस मैं पेपर में जो है वो लपेट दूँगी। अच्छा फॉयल पेपर तो मैं बड़े शौक़ से लेकर आई हुई थी, लेकिन उसके बाद ना मुझे ही मेरे से सही यूज़ नहीं हो रहा था, तो मेरे ना मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं कैसे लपेटूँ, क्योंकि पहले कभी लपेटा नहीं था ये फॉयल पेपर में। तो मैंने कहा चलो अब जिस तरह भी लपेटा जा रहा है, एक तो ऊपर से देर हो रही थी, बच्चों ने पीछे से चीखें मारने पे हाथ रखा हुआ था कि जल्दी करो मम्मा, रोज़े का टाइम हो गया, जल्दी करो।
ये देखें जी, ये shawarma हमारे तैयार हो गए हैं और <laughs> जैसे मुझे आ रहे थे मैंने बस वैसे जल्दी जल्दी में लपेट दिए, जिस तरह से मुझसे लपेटे गए हैं। अब मैं इसको उठाती हूँ और अंदर लेकर चलती हूँ बस, क्योंकि रोज़े का टाइम जो है वो पूरा हो गया, बस खुलने वाला है रोज़ा। और यहाँ पे जो है शाम जो है वो मेरा बैठा हुआ है और ये सारी जो है आज मैंने बनाई थी, दही भल्ले बनाए थे, साथ में मैंने कोफ्ते और अंडे बनाए थे, लेकिन अभी मैं लेके नहीं आई हूँ, सिर्फ शाम बिलाल ने अपने लिए डाला, थोड़ा सा सालन चिप्स बनाई थी और ये shawarma बनाए हैं। तो बस ये सारी जो है अफ्तारी की तैयारी है और अब बस रोज़ा खुलने वाला है, हम सारे बैठ के दुआ करेंगे और फिर इंशाअल्लाह रोज़ा खोलेंगे और फिर मिलते हैं आपसे।